नमस्कार नेक्सनाइट न्यूस देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूँ किरन यादव भारत के सबसे चहेते और पॉपुलर कोमेडियन राजुश्रिवास्तव का 20 सितंबर 2022 के दिल दिल्ली के एम्स में निधन हो गया आपको हम बताते चले कि राजु को काडियक अरेस्ट क के बाद होस्पिटल में भरती कराया गया था जिसके बाद वो कोमा में चले गए थे लगबग डेड़ महीने के इलाज के बाद भी राजु होश में नहीं आये और उनका निधन हो गया कई रिपोर्ट्स में ऐसा कहा गया कि राजु बीच में होश में आये थे लेकिन वास्तव के लिए मुंबई में प्रार्थना सभा आयोजित की जाने वाली है राजु की बेटी अंतरा ने बताया है कि शनिवार रात को मुंबई पहुच रही है और अंतरा ने ये भी बताया है कि उनकी मा की हालत अभी छीक नहीं है और ये उनके परिवार के लिए सबसे मुंबई में प्रार्थना सभा में शामिल होने के बाद ही अंतरा और उनका परिवार दिल्ली वाबस लोट आएगा अंतरा ने बताया कि दिल्ली की रस्मों को पूरा करने के बाद सभी लोग राजुश्रिवास्तव को होम टाउन कानपूर में जाएंगे जहां एक पूजा भी रखी जाएगी राजुश्रिवास्तव जिम में वर्क आउट करते हुए बेहोश हो गए थे जिसके बाद उन्हें एमस में भरती कराया गया था हॉस्पिटल में भरती कराया जाने के बाद राजु को वेंटी लेटर पर भी रखा गया था बीच में कहा जा रहा था कि राजु की तब्यत में सुधार है और वो होश में आ गए है हाला कि उनकी बेटी अंतरा ने बताया कि वो कभी होश में आए ही नहीं थे अंतरा ने कहा कि पापा ने हॉस्पिटल में कोई बात नहीं की आपको बता दे कि भारत के सबसे पॉपुलर कॉमेडियन में से एक थे वह तेरा क्या कहना मैं प्रेम की दिवानी बिग ब्रदर बॉम्बे टुगोवा और टॉयलिट एक प्रेम कथा जैसे फिल्मों में काम किया था राजु के निधन से परिवार और फैंस और उनके दोस्तों को बड़ा जटका लगा है राजु के निधन के अगले दिन प्रेयर मीट 25 सितंबर को की जाएगी प्रेयर मीट जूहु के स्कोन में होगी और आपको हम बता दे की देखे ये रिपोर्ट भी आई है कि राजु शिवास्व की पत्नी चाहती है कि मुंबई में कॉमेडियन की प्रेयर मीट हो क्योंकि यहां राजु की कई यादे है उन् का कहना था कि उन्हें विश्वास था कि राजु ठीक हो जाएंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ उन्होंने कहा कि राजु ने अस्पताल में बहुत लंबी जंग लड़ी है उन्होंने एक इंटर्व्यू में ये भी कहा है कि मैं क्या कहूं इस बारे में मुझे उम्मीद थी कि राजु ठीक हो जाएंगे लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ मैंने बहुत जादा प्रास्तना की लेकिन वह वापस नहीं आए वह बड़े फाइटर थे फिलाल इस खबर में बस इतना ही लेकिन देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे हमा